हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आप लोगों को टेक्सचर को कैसे असाइन करेंगे वो मेथड बताऊंगा। देखिए मेरे पास ये सेट है और इसमें मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स हैं और इसके टेक्सचर्स सभी डिफरेंट हैं। हम हाइपर सेट में देखेंगे तो यहाँ देखिए मटेरियल सेक्शन है और ये टेक्सचर सेक्शन है। तो यहाँ पे देखिए टेक्सचर्स फाइल्स की हमारे पास कितनी हैं। अगर मैं इसको किसी को लगाऊंगा वन बाय वन तो हमें बहुत टाइम लगता है टेक्सचर असाइन करने में। ये देखिए मैं टेक्सचर असाइन करूंगा तो ये मेरा पाथ पूछ रहा है और वहाँ से असाइन करूंगा, वहाँ पे टेक्सचर का पाथ यहाँ पे दूंगा। तो इसे मुझे वन बाय वन करना पड़ेगा, टेक्सचर्स हमारे कहाँ से आ रहे हैं वो देखना पड़ेगा। बट हमारे जो टेक्सचर्स हैं, ये देखिए मेरा ये टेक्सचर्स का फोल्डर है, यहाँ पे सभी टेक्सचर्स पड़े हुए हैं, ठीक है। अब उसको एक ही बार में सभी टेक्सचर्स को कैसे असाइन करेंगे वो मैं आप लोगों को कमांड बताने जा रहा हूँ। ये देखिए यहाँ पे दिखा हुआ है, विंडो सेक्शन में जाएंगे, जर्नल एडिटर्स, और यहाँ पे देखिए File Path Editor, इसको ओपन करेंगे तो ये देखिए यहाँ पे हमारे फाइल पाथ के अंदर ये दो फाइलें लोड हो रही हैं। यहाँ पे बता रहा है ये इतने टेक्सचर्स हमारे रेड दिखा रहा है, मिसिंग है, जितने भी रेड दिखाएगा वो मिसिंग टेक्सचर्स हैं। तो ये हमें दिखा रहा है 22 नोड्स जो हैं हमारे मिसिंग हैं। तो मैं इसको सेलेक्ट करूँगा यहाँ से इस तरीके से, और यहाँ पे पाथ फाइल जो कमांड है इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ऑप्शन पूछेगा ब्राउज़र के लिए कि आपका टेक्सचर्स पाथ कहाँ पे है। तो मैं सेलेक्ट करूँगा और उस पाथ को मैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दूँगा, यहाँ तक कॉपी करूँगा और पेस्ट कर दूँगा यहाँ पे, और यहाँ पे रीपैच करूँगा। तो ये देखिए ये सभी ग्रीन हो गए, मेरे सभी टेक्सचर्स असाइन हो गए एक ही बार में। जितने भी टेक्सचर्स जहाँ पे असाइन थे वो सभी टेक्सचर्स हमारे एक ही बार में असाइंड हो गए। तो दोस्तों ये बहुत ही यूज़फुल कमांड होता है टेक्सचर्स के लिए असाइन करने के लिए कि हमारे सभी टेक्सचर्स एक ही बार असाइन हो जाते हैं। इसका एक कंडीशन ये है कि आपके सभी टेक्सचर्स एक ही फोल्डर में होना चाहिए। अगर वो डिफरेंट फोल्डर में है, जैसे देखिए मेरे सभी टेक्सचर्स एक ही फोल्डर में है, अगर मैं दूसरे फोल्डर में अगर कुछ टेक्सचर्स होते तो वो मिस दिखाता। तो हमें सभी टेक्सचर्स एक ही फोल्डर में रखने होंगे, अलग-अलग फोल्डर्स में नहीं होने चाहिए, एक ही फोल्डर में सभी टेक्सचर्स आने चाहिए, तभी ये प्रॉपर वर्क करता है। सो, दोस्तों यूज़ करिए इस कमांड को। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.